नाला में घुसकर शायद हम लोग पहले आदमी होंगे जो अपडेट दिए होंगे। नहीं, इस पे आप यहाँ से आपको प्रॉपर व्यू मिल जाएगा। देखिए सामने से आपका Patna Marine Drive आ रहा है। धीरज बीरन बीरन जी यहाँ पे देखिए काम कर रहे हैं आप सबके लिए, हम सबके लिए इतनी धूप में।
बीरन बीरन
देखिए अंदर सब लाइन सप्लाई दिया गया है, उसको अंदर डाला जाएगा। और फिर यहाँ पे देखिए जे पी सेतु से आगे बढ़ा हूँ तो इधर जो है काम अभी चल ही रहा है। Patna Marine Drive को, अटल पथ को, दीघा एम्स एलिवेटेड रोड से और जे पी सेतु से। तो welcome back दोस्तों, मैं आ गया हूं पटना के इस Marine Drive पे और इसका इनॉग्रेशन कल होने वाला था, लेकिन अब इसका इनॉग्रेशन जो है ग्यारह जून को होगा। चार जून को होने वाला था, ग्यारह जून को होगा। किस कारण से जो है अभी कितना काम बचा हुआ है इस वीडियो में अपडेट देने वाले, आखिर ये डेट क्यों बढ़ा है। तो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है गौरव और आप देख रहे हैं चैनल टेक्निकल Bihar ब्लॉग। चलिए दोस्तों इस ब्लॉग को, इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। अभी तक आपने हमें इंस्टाग्राम में फॉलो नहीं किया है तो मेरा आईडी है टेक्निकल बिहार के नाम से, उसे जाकर फॉलो कर लीजिएगा। ये देखिए इस साइड है अटल पथ, यहाँ पे एल ई डी स्क्रीन लगा दिया गया है और यहाँ पे रोटरी है जो कि यहाँ पे कनेक्ट करेगा अटल पथ फेज टू को या फिर अटल पथ को या फिर Patna Marine Drive को, और इस साइड से जो है दीघा एम्स एलिवेटेड को, जे पी सेतु को। तो यहाँ पे देखिए इसी जगह से मैं आगे चलूंगा और आपको कंप्लीट अपडेट इस वीडियो में देने वाला हूँ। तो आप मेरे साथ वीडियो में बने रहिए ताकि आपको इसका संपूर्ण अपडेट मिल पाए। तो देखिए थोड़ा सा आगे मैं बढ़ाऊँ तो इधर देखिए जो फाइनल काम है वो हो रहा है, यानी नाला का निर्माण जो है कुछ एरिया में बचा हुआ है उसका काम हो रहा है। देखिए सरिया बांधने का यहाँ पे काम हो रहा है, वर्कर इंजीनियर्स यहाँ पे देखिए काम कर रहे हैं। और देखिए धूप इतनी है कि कुछ लोग अंदर छुप के बैठे हुए हैं। मुझे भी लग रहा है कि मैं जाके अंदर छुप के बैठ जाऊँ, क्योंकि धूप इतनी है, गर्मी इतनी ज्यादा। देखिए भैया हंस रहे हैं, बहुत ज्यादा गर्मी हो रखी है और इस तपती हुई गर्मी भी ये लोग काम कर रहे हैं। ये किस लिए कर रहे हैं? हम आपके लिए कर रहे हैं ताकि इस पटना का Marine Drive का जो सौगात है वो जल्द ही हम लोगों को मिल पाए। तो चलिए चलते हैं अंदर पटना के Marine Drive में। यहाँ पे देखिए एक चीज आपको दिखाने वाले हैं। देखिए हम लोग आ गए यहाँ पे नाला के अंदर और काफी ज्यादा गर्मी हो रखी है और यहाँ पे देखिए नाला का निर्माण किया जा रहा है। तो यहाँ पे हम और गौतम भाई जो है ये नाला में इसलिए आ गए। देखिए गौतम भाई यहाँ पे बैठे हुए, देख लीजिए, क्योंकि हम लोग को काफी गर्मी लग रही थी। क्या गौतम भाई,
बहुत गर्मी लग रहा है, मेरा तबीयत खराब है दो दिन तीन दिन से।
इनका तबीयत भी खराब है और आज हवा भी नहीं चल रही है। तो हम लोग अपडेट देने आए थे, एक भैया बैठे हुए थे, उनको देखकर हम लोगों को लगा कि हम लोग भी थोड़ा सा यहाँ पे रुक जाएं और साथ में इसके अंदर घुसकर आपको अपडेट भी दे दिए। नाला में घुसकर शायद हम लोग पहले आदमी होंगे जो अपडेट दिए होंगे। नहीं, इस पे आप गलत कमेंट मत कीजिएगा। यहाँ पे हम लोग छाव के लिए आए हैं, ऐसा नहीं कि नाला में घुसकर आपको अपडेट देने के लिए यहाँ पे आए हैं। क्या गौतम भाई?
बिल्कुल गर्मी लग रहा था, नहीं बर्दाश्त हो रहा था, इसलिए आना पड़ा।
वहाँ पे देखिए कुछ एरिया में नाला का काम बचा हुआ है, जिसके लिए वहाँ पे वर्कर इंजीनियर्स, अभी मैं ऊपर चढ़ के आपको दिखा रहा था, आप देखिए वहाँ पे काम कर रहे हो। बहुत ज्यादा धूप है और इस धूप में भी ये लोग काम कर रहे हैं, सोचिए। तो अब हम बाहर निकल रहे हैं, यहाँ पर आकर हम और गौतम भाई रुके थे यहाँ पे लगभग पाँच मिनट के आसपास में, और बाहर निकल रहे हैं अब। और देखिए बाहर निकलते ही धूप जो है काफ़ी ज़्यादा है और जिस वजह से धूप के कारण ही हम लोग यहाँ पे कुछ देर रुके हैं पाँच मिनट के लिए। और यहाँ पे देख लीजिए, मैं आपको बैक कैमरे से दिखा रहा हूँ कि यहाँ पे क्या कुछ काम चल रहा है। यहाँ पे भैया काम कर रहे हैं, देखिए यहाँ पे सरिया बांधा जा रहा है। और देख लीजिए, क्या नाम है भैया आपका?
धीरज बीरन बीरन जी यहाँ पे देखिए काम कर रहे हैं आप सबके लिए, हम सबके लिए।
बीरन बीरन।
इतनी धूप में देखिए कितना मेहनत कर रहे हैं। देखिए एक और भैया बैठे हुए यहाँ पे। तो भैया यहाँ पे देखिए क्या नाम है आपका? राजीव नाम है। राजीव जी भी देखिए यहाँ पे काम कर रहे हैं। अभी नाला के लिए के ढलाई के लिए यहाँ पे सरिया बांधने का काम कर रहे हैं, देख लीजिए। और इससे आगे जो है नाला का निर्माण हो गया। तो बस यही कुछ काम जो है पटना के इस Marine Drive में बचा हुआ है, जो कि आखिरी स्टेज का काम है और वो भी जल्द से जल्द पूरा हो जाएगा। देखिए इधर पूरा का पूरा काम हो गया, इधर बगल में नाला का निर्माण हो गया है और इसका जो बाउंड्री है उसका भी काम जो है कर दिया गया, बाउंड्री भी कर दिया गया है। और आगे देखिए सारा का सारा स्ट्रीट लाइट लग गया है, यानी काम जो है बस आखिरी स्टेज में है। थोड़ा सा आगे मैं बढ़ा हूँ तो यहाँ पे जो है कुछ कुछ छोटा मोटा जो काम है वो भी किया जा रहा है। देखिए जैसे कि यहाँ पे जो है अभी ये जो स्ट्रीट लाइट लगा हुआ है उसके लिए इलेक्ट्रिक सप्लाई देना है, उसके लिए तार यहाँ पे देखिए लगाया गया है पाइप में। और यहाँ पे देखिए वर्कर इंजीनियर आपको काम करते हुए दिख जाएंगे। देख लीजिए यहाँ का वायर का कनेक्शन हो गया है और यहाँ पे देखिए काम चल रहा है। बस यही छोटा मोटा काम जो है वो बचा हुआ है जो कि अभी किया जा रहा है। देख लीजिए आगे मैं आगे भी आपको दिखाने की कोशिश करता हूँ। जो भी स्ट्रीट लाइट लगा है उसके लिए काम चल रहा है अभी। देखिए उसका जो कनेक्शन देना है उसके लिए देखिए यहाँ पे लोग गड्ढा कर रहे हैं। उसके बाद वो जो वायर है जो उसमें अंदर सप, लाइन सप्लाई दिया गया है उसको अंदर डाला जाएगा और फिर इसको बराबर कर दिया जाएगा। देख लीजिए उसी का यहाँ काम जो है चल रहा है। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि काम जो है आखिरी स्टेज में है और यहाँ पे पटना का इस Marine Drive का जो काम है कंप्लीट हो रखा है। देखिए ट्रक भी जो है अब बहुत कम जो है आपको काम देखने के लिए मिलेगा। देख लीजिए अभी मैं राइट लेकर के आपको इसको दिखा रहा हूँ। पूरा का पूरा जो है पिचिंग का काम, ब्लैकटॉप का काम और डेंटिंग पेंटिंग का भी काम जो है कंप्लीट हो गया है। देखिए साइड में जो है जो बाउंड्री किया गया उसमें इंडिकेशन लगाया गया है। जब रात में आप इधर से गुजरेंगे हेडलाइट के साथ में तो यहाँ पे देखिए वहाँ पे मतलब आपको समझ में आ जाएगा कि इसके बाद रोड नहीं है। बाउंड्री पे यहाँ पे येलो कलर का लाइट लगाया गया, इंडिकेशन मार्क लगाया गया है, देख लीजिए। और जिनको भी आगे बढ़कर यहाँ पे देखिए एक जगह बनाया गया है, गाड़ी को साइड में पार कर कर पटना के इस Marine Drive का मजा लेना है या फिर सेल्फी खींचना है तो यहाँ पे अपना गाड़ी साइड खींचिए और यहाँ से आकर के सेल्फी खींचिए और फिर आगे की ओर अपने मंजिल की तरफ बढ़ जाइए। देखिए गाड़ियाँ चलना शुरू हो गई है पटना के इस Marine Drive पे। यहाँ से देखिए गाड़ियाँ ट्रेवल कर रही है इस पटना के Marine Drive पे। और यहाँ पे देखिए स्ट्रीट लाइट का जो व्यू है कितना खूबसूरत है, आप देख सकते हैं। एक लग रहा है ऐसा कि एकदम सामने से जा रहा है और बिल्कुल खूबसूरत लग रहा है। मैं इधर से भी आपको व्यू देने की कोशिश करता हूँ। तो देख लीजिए यहाँ पे जो स्ट्रीट लाइट लगा हुआ है, ये स्ट्रीट लाइट रात में अपना रोशनी से जगमगा देगा पटना के इस Marine Drive को। तो इसका जो लुक होगा, ये पटना जो Marine Drive होगा, ये बेहतरीन लगेगा।
देखिए सामने ये है जेपी सेतु और देखिए उसके ठीक नीचे काम जो है यहाँ पे अभी चल ही रहा है। इधर का जो काम है वो कंप्लीट हो गया है अटल पथ और Patna Marine Drive के साइड में, लेकिन जेपी सेतु के नीचे ठीक इधर जो दीघा एम्स एलिवेटेड से जो मिलना है इसको और जेपी सेतु से कनेक्टिविटी मिलना है, उसके लिए देखिए यहाँ पे काम जो है चल रहा है। देखिए क्रेन भी जा रहा है और यहाँ पे जो है ये पिचिंग करने वाला मशीन जो है वो भी यहाँ पे काम कर रहा है। यहाँ तक पिचिंग का काम हो गया है ब्लैक टॉप का और उसके आगे का जो काम है वो हो रहा है। देखिए यहाँ से आपको प्रॉपर व्यू मिल जाएगा। देखिए सामने से आपका Patna Marine Drive आ रहा है, पटना एक्सप्रेसवे आ रहा है और यहाँ पे जो है जेपी सेतु के ठीक पहले, जिनसे जेपी सेतु है इसके ठीक पहले जो है वहाँ पे एक गोलंबर का निर्माण किया गया है, रोटरी का निर्माण किया गया है। और इधर जो है ये सब रास्ता जो जा रही है ये एम्स की तरफ चल जाएगी और उधर जो है आपका अटल पथ जो आ रहा है वो रास्ता आ रही है। तो देखिए इस प्रकार यहाँ पे रोटरी का निर्माण किया गया। यहाँ पे देखिए मैं आपको जूम कर कर दिखाने की कोशिश करता हूँ कि यहाँ पे किस प्रकार रोटरी का निर्माण जो किया गया है और अटल पथ को और Patna Marine Drive को और ये दीघा एम्स को यहाँ पे किस प्रकार कनेक्ट किया गया है, देख लीजिए इस रोटरी की मदद से। देखिए सामने गंगा पथ यानी Marine Drive आ रहा है, इधर से अटल पथ आ रहा है, उसके बगल से देखिए इधर जो है इस साइड में जो है इसके नीचे से जेपी सेतु के नीचे से इस प्रकार देखिए किस प्रकार जो काम हो रहा है यहाँ पे देख लीजिए। इधर भी जो है यहाँ पे काम चल रहा है और इधर सीधा जो है इधर अभी काम अभी चल ही रहा है। और इधर देखिए आगे जाके ये जेपी सेतु पे मिल जाएगा और आगे जो है एम्स की तरफ ये रास्ता चली जाएगी, यानी सीधा कनेक्टिविटी मिल जाएगा Patna Marine Drive को, अटल पथ को, दीघा एम्स एलिवेटेड रोड से और जेपी सेतु से। यहाँ पे देखिए जेपी सेतु से आगे बढ़ा हूँ तो इधर जो है काम अभी चल ही रहा है और इन्हीं काम की वजह से जो है कल इसका इनॉग्रेशन यानी चार जून को नहीं होगा, अब ग्यारह जून को होगा। देखिए यहाँ पे देखिए पिचिंग का काम चल रहा है, कंक्रीटिंग का काम चल रहा है। यहाँ पे देखिए वर्कर इंजीनियर्स काम कर रहे हैं और यहाँ पे देखिए इधर जो है अभी कंक्रीटिंग किया गया है, अब फाइनल जो है पिचिंग का काम सिर्फ होना बाकी है। और आगे जो है वहाँ पे एक रोटरी है, यहाँ से सीधा आप जेपी सेतु को जा सकते हैं। तो बस इधर का जो कनेक्शन है, इधर का जो कनेक्टिविटी देना था, इसी के लिए जो है इस डेट को बढ़ाया गया। देखिए यहाँ पे अभी मिट्टी भरने का ही काम चल रहा है। तो यही कुछ काम जो है बचा हुआ था जिसके कारण जो है डेट को इंक्रीज किया गया है, बढ़ाया गया है, ताकि इस काम जो है होने के बाद ही इसका इनॉग्रेशन किया जा सके। वर्कर इंजीनियर जो है यहाँ पे लगे हुए हैं। यहाँ पे जो है देख लीजिए इधर जो है काम चल रहा है किस प्रकार। देखिए यहाँ पे क्रेन लगा हुआ है, देखिए यहाँ पे किस प्रकार काम चल रहा है। ये जेपी सेतु जाने का रास्ता है और देख लीजिए इधर भी बहुत सारा काम बचा हुआ है, देख लीजिए इधर।
और यहाँ गाड़ियाँ लगी हुई है। चलिए
देखिए सामने की तरफ यही है रोटरी, और यहाँ पे देखिए इस साइड में आपको दिखा देता हूँ यहाँ से किस प्रकार जो है काम किया जा रहा है। देख लीजिए सामने जे पी सेतु है और यहाँ पे आगे जो मैंने आपको दिखाते हुए आया कि अभी काम जो है इस एरिया में जो है वो चल ही रहा है। नया वाला और ये पुराना वाला जो रोटरी है इसके बीच का जो काम है वो अभी किया जा रहा है, यानी काम चल रहा है हुआ है। तो यही कुछ अपडेट था पटना के इस Marine Drive में, जिसका डेट जो है बढ़ गया है। अब चार जून को, यानी कल नहीं ग्यारह जून को इसका इनॉग्रेशन होने वाला है। तो सोचा कि मैं आपको आ करके इसका लेटेस्ट अपडेट दे दूं। तो दोस्तों अगर ये वीडियो अच्छा लगा आपको, ये मेरा प्रयास अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर दिया, कमेंट करके बताइए कि वीडियो आपको कैसा लगा। अभी तक अपने चैनल टेक्निकल Bihar vlogs को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा, नोटिफिकेशन बेल को भी ऑल पे क्लिक कर दीजिएगा ताकि ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियो आप तक पहुंचता रहे। अभी तक आप हमने अभी तक आप हमें Instagram पे फॉलो नहीं किए तो मेरा आईडी है टेक्निकल बिहार के नाम से। अगर आप फेसबुक पेज पे इस वीडियो को देख रहे हैं तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और फेसबुक पेज को लाइक या फॉलो जरूर कीजिएगा। तो thank you दोस्तों, जय हिंद, वंदे मातरम, जय बिहार। और देखिए सामने जो है गाड़ियाँ पटना के इस Marine Drive में ट्रेवल भी कर रही है।